हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं आईटी मॉडर्नाइजेशन के बारे में। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि इसमें से 10 नंबर का आएगा और बहुत ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है। और इसमें से जो क्वेश्चन आते हैं वो बिल्कुल सीधे सीधे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई घुमा फिरा के क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। तो ये करना बहुत ही ज़रूरी है। और साथ में हम इसमें से अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट जो है वो पढ़ लेंगे और बाद में मैंने आपके लिए 200 क्वेश्चंस की एक पीडीएफ फाइल तैयार कर दी है, तो मैं आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप वहाँ पे उसको पढ़ सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं हमारा आईटी मॉडर्नाइजेशन। तो ये हुआ कब था? ये 2012 में हुआ था, जो हमारे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में इम्प्लीमेंट किया था 2012 में। ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडिया पोस्ट, अब इसको इम्प्लीमेंट करने का हमारा उद्देश्य क्या था, जो हमारा इंडिया पोस्ट है उसका उद्देश्य क्या था इसको इम्प्लीमेंट करने का। Modernization and computerization of all post offices in country, including BO in rural areas, mail offices and administrative and other offices. तो जितने भी हमारे इन देश के जितने भी हमारे पोस्ट ऑफिसेज हैं, इंक्लूडिंग विद जो हमारे ब्रांच ऑफिसेज हैं ग्रामीण क्षेत्रों में, प्लस जो हमारे मेल ऑफिसेज हैं या फिर जो हमारे प्रशासनिक या दूसरे ऑफिसेज हैं, उनमें मॉडर्नाइजेशन और कंप्यूटराइजेशन करने के लिए, आधुनिकीकरण और उनमें कंप्यूटर्स की सुविधा की, कंप्यूटर से काम करने की सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए जो आईटी मॉडर्नाइजेशन है उसको इम्प्लीमेंट किया गया था। Development of scalable, integrated and modular software covering all operators of DOP such as mail operations, postal banking, insurance, financial and HR. उसके साथ साथ क्या उद्देश्य था कि हमारे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में जितने भी काम होते हैं, चाहे वो मेल से रिलेटेड हो, पोस्टल से रिलेटेड हो, बैंकिंग से रिलेटेड हो, इंश्योरेंस या फाइनेंस से रिलेटेड हो, तो उसमें जितने भी काम होते हैं उनको एक मॉड्यूलर सॉफ्टवेयर से इंटीग्रेट करना, एकत्रित करना, उसका एकीकृत करना, ये एक और उद्देश्य था। ठीक है, उसके बाद था establishment of required IT infrastructure including data centers, wide area network based networking of department of post. उसके साथ क्या था कि जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंक्लूडिंग जो हमारा डाटा सेंटर्स होते हैं और जो हमारे वाइड एरिया नेटवर्क है उनको स्थापित करना। तो जो हमारा डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है, ताकि जितने भी हमारे रूरल पोस्ट ऑफिसेज में, जितने भी हमारे पोस्ट ऑफिसेज हैं रूरल क्षेत्रों में, जो भी हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में, उनको उनमें एक तरह से एक सभी एक दूसरे से लिंक हो जाएं, इसलिए हमारा ये आईटी मॉडर्नाइजेशन किया गया था। Deployment of rural information communication technology infrastructure in all rural post office. तो जितने भी हमारे रूरल पोस्ट ऑफिसेज हैं, जो ग्रामीण क्षेत्रों में पोस्ट ऑफिसेज हैं, उनमें रूरल इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को स्थापित करना।
Transforming department of post into technology enabled self reliant market leader. तो इसमें था कि आत्मनिर्भर एक मार्केट लीडर की तरह पोस्ट ऑफिस को बनाया जाए, क्योंकि बाकी जितनी भी सुविधाएँ थी बाकी तो वो सारे भी दे रहे थे जो बाकी कंपनियाँ हैं, तो पोस्ट ऑफिस के बाद सब इतना कुछ बचा नहीं था, तो इसलिए सभी का मॉडर्नाइजेशन करना बहुत ज़रूरी था। तो इसलिए किया गया ताकि अधिक से अधिक सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जा सकें, ठीक है। उसके बाद एक ही ऑफिस में एक ही जगह पे आपका सारा काम भी हो जाए, तो अलग अलग सुविधाएँ प्रदान करने के लिए भी किया गया, और साथ में ताकि जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं वो एक दूसरे के साथ लिंक हो जाएं। This translates into five initiatives. तो इसमें हमारे पास पांच कुछ पहलें की गई, जैसे हमारे पास increase market share and revenues, तो जो हमारे मार्केट में शेयर और रेवेन्यूज़ थे उनको इंक्रीज़ किया गया। Offer new product and services, नए प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑफर किए गए। एम्पावर रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर, और साथ में जो ग्रामीण क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका सशक्तिकरण किया गया। Deliver improved and consistent customer service, तो इम्प्रूव्ड और निरंतर जो कंसिस्टेंट सर्विसेज हैं कस्टमर्स को वो प्रोवाइड करवाई गई। Motivated work work force, high employee satisfaction, और साथ साथ में इसके साथ साथ में जो डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय थे उनको भी सेटिस्फाई किया गया, मतलब कि उनके लिए भी uh, कुछ ना कुछ किया गया ताकि वो भी ठीक ठाक काम कर सकें, तो वो भी सेटिस्फाई रहें। मेजर प्रोजेक्ट्स, अब जो हमारा आईटी मॉडर्नाइजेशन हुआ उसमें जो मेजर प्रोजेक्ट थे वो कौन कौन से थे? Core banking solutions and rural ICT project. जो हमारा कोर बैंकिंग सोल्यूशन था सीबीएस, तो इसमें क्या था? इंटीग्रेटेड नेटवर्क, तो ठीक है, एकीकृत network, anywhere any time banking, transaction usings. तो इसमें क्या था हमारे पास, एक तो इंटीग्रे इंटीग्रेटेड नेटवर्क था, ठीक है, जो नेटवर्क था उसको इंटीग्रेट किया गया, ठीक है, आप कहीं भी किसी भी समय कोई बैंकिंग की सुविधा ले सकते थे, ट्रांजैक्शंस कर सकते थे। रूरल आईसीटी प्रोजेक्ट, अब जो हमारा रूरल आईसीटी प्रोजेक्ट था उसमें क्या था, जो हमारे एक लाख तीस हज़ार पोस्ट ऑफिस थे, जो हमारे रूरल पोस्ट ऑफिस हैं, ठीक है, जो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में पोस्ट ऑफिस थे, उनको क्या किया गया, सप्लाइड विद ऑप्टिमाइज्ड डिवाइसेस, तो उनको ऑप्टिमाइज्ड डिवाइसेस सप्लाई की गई। Connected with G P R S general packet radio service, C D M A code division multiple access, WiFi, LAN और एंड ब्रॉडबैंड। तो क्या था कि जो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में पोस्ट ऑफिस थे उनको ऑप्टिमाइज डिवाइसेस सप्लाई की गई, जो जी पी आर एस से, C D M A, WiFi या एल ए एन या फिर ब्रॉडबैंड से वो कनेक्ट थी। इक्विप्ड विद, और उनके साथ साथ कुछ इक्विपमेंट्स भी दिए गए, एप्लीकेशंस, परिफिरल डिवाइसेस जैसे प्रिंटर्स हो गए, बायोमेट्रिक हो गई या स्कैनर्स हो गई, या परिफिरल डिवाइसेस भी दी गई। और साथ में जो मशीन थी, जो सप्लाई की गई मशीन डिवाइसेस थी, उसमें कुछ एप्लीकेशंस भी दी, प्रोवाइड करवाई गई। To enable postal banking and insurance transactions, ताकि जो पोस्टल या फिर बैंकिंग या फिर हमारी इंश्योरेंस ट्रांजैक्शंस हैं उनको किया जा सके।
C B S core banking solution, networking of branches. तो कोर बैंकिंग सोल्यूशन का क्या मतलब था कि जितनी भी ब्रांचेस थी उनकी नेटवर्किंग की गई ताकि उनको एक दूसरे के साथ लिंक कर दिया जाए। Enables customers to operate their accounts, avail banking services from any post office, ताकि जितने भी कस्टमर थे, ठीक है, जिनके भी अकाउंट थे, ठीक है, वो पहले क्या होता था कि अगर मान लीजिए आपका किसी पोस्ट ऑफिस में अकाउंट है तो आप सिर्फ उसी में ही अपनी अकाउंट में डिपॉजिट या विड्रॉल कर सकते थे। बट अब हमारी मॉडर्नाइजेशन के बाद क्या हुआ, कोर बैंकिंग सोल्यूशन जो आया उसमें जो ब्रांचेस थी, ठीक है, उनकी नेटवर्किंग कर दी गई, एक दूसरे के साथ उनको लिंक कर दिया गया ताकि enable customers to operate their accounts, avail banking services from any post office, ताकि जो कस्टमर थे वो अपने अकाउंट को किसी भी पोस्ट ऑफिस से ऑपरेट कर सकें, चाहे वो डिपॉजिट करें चाहे वो विड्रॉल करें, तो वो किसी भी पोस्ट ऑफिस से अब कर सकते थे। On C B S network regardless of where customer maintain their account, ठीक है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वहाँ अकाउंट जो कस्टमर है उसका अकाउंट किस पोस्ट ऑफिस में, अब वो किसी भी पोस्ट ऑफिस में अपने अकाउंट को ऑपरेट कर सकता था। Who is no more the customer of post office, जो हमारा कस्टमर अब पोस्ट ऑफिस का कस्टमर नहीं रहा था, they become the post office saving bank customer, अब वो post office saving bank customer बन सकता था। Thus C B S is a step towards finance enhancing customers convenience through anywhere and any time. तो ठीक है, ये एक स्टेप था, एक एक स्टेप था पोस्ट ऑफिस का, ताकि जो हमारे कस्टमर्स हैं उनको सुविधा मिल सके, ताकि वो किसी पोस्ट ऑफिस में अपने जो भी उनके अकाउंट्स हैं उनको ऑपरेट कर सकें। तो ये एक बहुत ही सुविधा वाली बात थी। पहले तो मान लीजिए आपको पैसे निकलवाने और आप कहीं गए हो तो आपको तो मुश्किल हो जाएगी, आप निकलवा ही नहीं सकते थे। बट उसके बाद आईटी मॉडर्नाइजेशन करने के बाद आपको ये वाली सुविधा मिल गई, तो इससे बहुत ज़्यादा जो कस्टमर्स थे उनको फ़ायदा हुआ। अब जब प्रोजेक्ट हमारा इम्प्लीमेंट हुआ तो उसमें कुल एट कॉन्ट्रैक्ट थे, ठीक है। जो हमारा प्रोजेक्ट था वो इम्प्लीमेंट 2012 में हुआ, तो उसमें जो टोटल कॉन्ट्रैक्ट थे वो आठ थे। तो इसमें कौन कौन से कॉन्ट्रैक्ट थे? पहला था network integrator N I, data centre facility D C या D R C, financial service system integrator F S I, core system integrator C S I, rural I C T system integrator R S I, mail operations hardware M H, change management vendor C M और rural I C T hardware R I C H O. तो ये वाले एट कॉन्ट्रैक्ट थे जो इम्प्लीमेंट किए गए थे। Vendors of these eight R F P S are as follows. तो जो हमारे ये वाले जितने भी कॉन्ट्रैक्ट थे इनके जो वेंडर्स थे, जो विक्रेता थे, ये हमें किस किस ने प्रोवाइड करवाए थे? तो ये हमें नेटवर्क जो इंटीग्रेटर था एन आई, ये हमें सिफी ने प्रोवाइड करवाया था और जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो अट्ठाईस सितंबर 2012 को साइन हुआ था।
डाटा सेंटर फैसिलिटी डीसी या डीआरसी ये हमें रिलायंस ने प्रोवाइड करवाया था। फाइनेंशियल सर्विस इंटीग्रेटर ये इन्फोसिस ने प्रोवाइड करवाया था। कोर सिस्टम इंटीग्रेटर टीसीएस ने प्रोवाइड करवाया था। तो फ्रेंड्स ये जितनी भी फुल फॉर्म्स हैं इनकी भी साथ में आपको पीडीएफ में व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करवा दूंगा। Rural system integrator RSI Infosys ने प्रोवाइड करवाया था। और जो हमारा चेंज मैनेजमेंट है, जो हमारा सीएम है, ये हमें टीसीएस ने प्रोवाइड करवाया था। और जो हमारा रूरल हार्डवेयर आरएच है, तो इसमें हमारे पास कुछ ये दो जो हैं, तो ये हमें बाद में दोबारा से इशू किए गए थे। तो इसमें हमें यही है जो पांच है, ठीक है, ये हमें प्रोवाइड करवाए थे। इसमें से दो जो हमें इन्फोसिस ने प्रोवाइड करवाए थे, वो कौन कौन से हैं, एक तो फाइनेंशियल सर्विस इंटीग्रेटर और दूसरा हमें रूरल सिस्टम इंटीग्रेटर, ठीक है, और सिफी ने प्रोवाइड करवाया था नेटवर्क इंटीग्रेटर। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको इसे याद करना है। और जो हमारा आर एस आई है, हमें इन्फोसिस ने प्रोवाइड करवाया था, ये एक्चुअल में था क्या, बी ओ सॉफ्टवेयर था एक। R H rural I C T hardware, Sai info systems, B O hardware and internet connectivity. तो ये एक जो हमारा R H rural I C T hardware है, ये ब्रांच ऑफिस हेड हार्डवेयर है और ये इंटरनेट कनेक्टिविटी से रिलेटेड है। सी एस आई जो हमारा कोर सिस्टम इंटीग्रेटर है, Tata consultancy except S B and R P L I and P L I. तो जो हमारे एस बी और इंश्योरेंस से इंश्योरेंस इन दोनों की सिवाय जो भी है उनके लिए परामर्श के लिए हमें कंसल्टेंसी के लिए सी एस आई जो कोर सिस्टम इंटीग्रेटर है वो प्रोवाइड करवाया गया था। एफ एस आई जो फाइनेंशियल सिस्टम इंटीग्रेटर है, इन्फोसिस ने प्रोवाइड करवाया था, C B S insurance, E C M S और डी एम, तो ये इनसे रिलेटेड था। डी सी एफ जो हमारा डाटा सेंटर फैसिलिटी है, तो इस किसी ने किसने प्रोवाइड करवाई थी, हमें रिलायंस ने प्रोवाइड करवाई थी। और इसमें जो हमारा प्राइमरी डाटा सेंटर है वो मुंबई में था। उसके बाद डी आर सी जो हमारा P T C disaster recovery centre, जो डी आर सी की फुल फॉर्म है डिजास्टर रिकवरी सेंटर, तो ये मैसूर में है। उसके बाद हमारा नेटवर्क इंटीग्रेटर, ये हमें सिफी ने प्रोवाइड करवाया था। Network connectivity to all post office, तो इस इसका क्या उद्देश्य था कि हमारे जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं उनमें नेटवर्क कनेक्टिविटी को उपलब्ध करवाना। M O H mail operations hardware, R F P R M S hardware, तो ये एक आर एम एस हार्डवेयर था, जो मेल ऑपरेशंस हार्डवेयर है ये आर एम एस हार्डवेयर है। C M change management, Tata consultancy capacity building, तो चेंज मैनेजमेंट इसका मतलब क्या होता है, इसका उद्देश्य क्या होता है कि जब भी कोई आ, मतलब कोई भी चेंज होती है तो इसका काम क्या होता है, कैपेसिटी बिल्डिंग करना। तो ये जो कैपेसिटी होती है उसको इंक्रीज़ करने में काम करता है, या फिर जो हमारे ट्रेनिंग्स होती हैं, जो हमारे डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय होते हैं उनको ट्रेनिंग अप्लाई करता है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाता है। तो जब भी चेंज होती है कुछ भी, तो ये जो हमारा सीएम है ये कैपेसिटी बिल्डिंग करता है।
उसके बाद हमारा आता है वेंडर और रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इसने जिस जिसने हमें ये सारी चीज़ें उपलब्ध कराई उस उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो फाइनेंशियल सर्विस सिस्टम इंटीग्रेटर, तो जिसने हमें ये प्रोवाइड करवाया उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस किस से रिलेटेड है, सी बी एस सॉफ्टवेयर से, रूरल आई सी टी से, सी बी एस एप्लीकेशन से, ए टी एम से, ट्रेनिंग से, हेल्प डेस्क से, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सर्विस से। तो जिसने हमें फाइनेंशियल सिस्टम इंटीग्रेटर प्रोवाइड करवाया, जो हमारा इन्फोसिस है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है ये सारी चीज़ें। Rural ICT system integrator middleware to increase between rural ICT, CBS application and hand held devices. तो जो हैंड हेल्ड डिवाइसेस क्या होती हैं, जिनका उपयोग हाथ द्वारा किया जाता है, ठीक है। जैसे हमारे पास फिंगरप्रिंट वाली डिवाइस होगी तो ऐसी डिवाइसेस को हैंड हेल्ड डिवाइसेस कहते हैं। तो इनका जो रूरल आईसीटी सिस्टम इंटीग्रेटर है उसके जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये वाली है। कोर सिस्टम इंटीग्रेटर, इसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कस्टमर कॉल सेंटर। तो जो कस्टमर कॉल सेंटर है ये हमारे कोर सिस्टम इंटीग्रेटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। डाटा सेंटर होस्टिंग फैसिलिटी, तो ये जो हमारी फैसिलिटी है उसको होस्ट करने का काम कौन करता है, डाटा सेंटर। जो नेटवर्क इंटीग्रेटर है, networking of post office and ATMs, तो जो भी हमारे पोस्ट ऑफिस और एटीएम्स हैं उनको उनकी नेटवर्किंग करना, उनको एक दूसरे के साथ लिंक करना, ये नेटवर्क इंटीग्रेटर का काम है। अब चेंज मैनेजमेंट, जो हमारी चेंज मैनेजमेंट होती है इसका क्या काम होता है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना। जब भी कोई भी चेंज होती है डिपार्टमेंट में, तब उसके रिलेटेड, उसके रिगार्डिंग जो ट्रेनिंग होती है वो चेंज मैनेजमेंट प्रोवाइड करवाता है। Rural ICT system hardware vendor, तो इसका rural ICT hand held devices से रिलेटेड है। तो जो हमारी हैंड हेल्ड डिवाइसेस हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, रूरल आईसीटी सिस्टम हार्डवेयर की। अब जो हमारा नेटवर्क इंटीग्रेटर है ये क्या है, provide dedicated network connectivity to all departmental post office Sify's vendor. तो जो हमारा नेटवर्क इंटीग्रेटर है ये नेटवर्क कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाता है, जितने भी हमारे डिपार्टमेंट के पोस्ट ऑफिस हैं सभी को नेटवर्क कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाता है। इसका वेंडर कौन है, Sify. M O U with Sify contain these items. तो इसमें सिफी में क्या क्या आइटम्स आती हैं, providing N S P one and N S P two connectivity to all post office. तो जो हमारा नेटवर्क इंटीग्रेटर है ये एन एस पी वन और N S P two connectivities provide करवाता है सभी पोस्ट ऑफिस को। जो हमारा एन एस पी वन है इसमें क्या है, through B S N L only. जो हमारी N S P one connectivity है ये बी एस एन एल के थ्रू है, जो हमारी भारत संचार निगम लिमिटेड है तो उसके थ्रू है। जो हमारी एन एस पी टू है ये थ्रू वायरलेस कनेक्टिविटी, तो ये वायरलेस कनेक्टिविटी है। In network integrator offices are classified in these categories. अब जो हमारा नेटवर्क इंटीग्रेटर है उसमें क्या है किया गया है, जो हमारे ऑफिसेज हैं उनको डिवाइड कर दिया गया है, उनका वर्गीकृत किया गया है। तो कैसे किया गया वो, A class having more than fifty systems.
अब ए क्लास ऑफिस किसे मानते हैं, वो नेटवर्क इंटीग्रेटर में ए क्लास ऑफिस किसे माना जाता है, जिसमें 50 से ज़्यादा सिस्टम्स हो। बी क्लास जिसमें 10 से ज़्यादा सिस्टम हो। C class office having more than two systems, तो सी क्लास में दो से ज़्यादा सिस्टम वाले ऑफिस को सी क्लास में मानेंगे। डी क्लास में हैविंग टू सिस्टम्स, जो डी क्लास है उसमें सिर्फ दो सिस्टम होंगे और जो हमारा ई क्लास है उसमें सिर्फ एक ही सिस्टम होगा। एज़ पर एन आई क्लासिफिकेशन, जो हमारी नेटवर्क इंटीग्रेटर क्लासिफिकेशन है उसके आधार पर जो हमारे A B C ऑफिस हैं having M P L S connectivity as N S P one, तो इसमें जो M P L S connectivity है वो एन एस पी वन की तरह है वो मानी जाएगी, ठीक है। और जो हमारी फिजिबल आर एफ कनेक्टिविटी है उसको एन एस पी टू की तरह माना जाता है। And in case in class D and E office, अब जो हमारे दूसरे डी और ई क्लास के ऑफिस हैं having V P N broadband connection as N S P one and dongle as N S P, तो इसमें जो हमारा वी पी एन ब्रॉडबैंड है उसको हमें एन एस पी वन की तरह माना जाता है और जो हमारा डोंगल है उसको एन एस पी की तरह माना जाएगा। Sify man maintaining its control N O C at Chennai, और जो हम इसका कंट्रोल है एन ओ सी करता कंट्रोल है इसका, वो कौन मेंटेन करता है, सिफी, और कहाँ पे, चेन्नई में। उसके बाद हमारा आता है डाटा सेंटर फैसिलिटी, जो डी सी है। Setup data centre for hosting applications, तो ये किसके लिए काम करता है, ये जो भी एप्लीकेशंस होती हैं, जो हमारी आर आई सी टी डिवाइस में एप्लीकेशंस हैं या दूसरी एप्लीकेशंस होती हैं, उनको होस्ट करता है, उनका जो डाटा है उसको सेटअप करता है, जो डाटा सेंटर है वहाँ पे इसका सेटअप करता है और जो एप्लीकेशंस हैं उनको होस्ट करता है। इसका वेंडर कौन है, इसका वेंडर रिलायंस है। Data centre is located in Dhirubhai Ambani city New Mumbai, और जो हमारा डाटा सेंटर है ये कहाँ पे सिचुएटेड है, कहाँ पे है, ये हमारा मुंबई में है। डाटा रिकवरी सेंटर जो हमारा डी आर सी है at campus of P T C Mysore, तो ये मैसूर में है। जो हमारा फाइनेंशियल सिस्टम इंटीग्रेटर है एफ एस आई है, ये क्या प्रोवाइड करवाता है, provide core banking solutions C B S for postal banking saving banks and P L I R P L I services. तो ये हमें कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस प्रोवाइड करवाता है, जो हमारी पोस्टल सेविंग बैंक है या हमारी जो इंश्योरेंस से रिलेटेड सर्विसेज है उनके लिए। तो इसका वेंडर कौन है, इसका विक्रेता कौन है, इन्फोसिस। फन फनेकल, अब इसमें क्या होता है, फनेकल में फार सेविंग बैंक ट्रांजैक्शंस, तो जो हमारी सेविंग बैंक ट्रांजैक्शंस होती हैं वो फनेकल में होती हैं। मैकेमिश में क्या होता है, फार पी एल आई ट्रांजैक्शंस, तो जो हमारी इंश्योरेंस ट्रांजैक्शंस है वो मैकेमिश में होती हैं। E C M S for both finance and MCMIS done by I B M, data cap application which is prepared by I B M and purchase by Infosys. तो जो हमारी ई सी एम एस है इसमें क्या है हमारे पास बोथ दो दोनों ही जो हमारी फाइनेंस फिनेकल है और जो हमारी मैकेमिश है ये किसके द्वारा तैयार की जाती है, किसके द्वारा प्रिपेयर की जाती है, जो हमारी आई बी एम है, और किसके द्वारा परचेज की गई है, हमारे इन्फोसिस द्वारा परचेज की गई है।
उसके बाद आता है हमारा core system integrator C S I, provide solutions for finance and accounts, human resources and payroll, also provide different customers interface channel, also perform reporting and analysis. तो हमारा कोर सिस्टम इंटीग्रेटर किसके, अ, किस चीज़ के लिए सॉल्यूशंस प्रोवाइड करवाता है? फाइनेंस के लिए, अकाउंट के लिए, ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए, पेरोल के लिए, और उसके साथ साथ जो हमारे अलग अलग कस्टमर्स हैं उनके इंटरफेस चैनल के लिए, और क-, साथ में क्या परफॉर्म करता है? रिपोर्टिंग और एनालिसिस भी परफॉर्म करता है। और इसका वेंडर कौन है? T C S. T C S prepared P O S and P O S B O modules in Java platform and purchase and customized SAP from German based technology. तो इसमें क्या है हमारे पास कि जो हमारे पी ओ एस हैं और जो हमारे P O S B O modules हैं ये, अ, प्रिपेयर करते हैं हमारा जो जावा प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर, और जो हमारा परचेज और इसको कस्टमाइज्ड, अ, कहाँ से किया गया है? सैप से, फ्रॉम जो हमारी जर्मन बेस्ड कंपनी है वहाँ से इसको, अ, परचेज किया गया है और कस्टमाइज़ किया गया है। Modules of C S I in operative offices, P O S, Meghdoot point of sale, I P V S, dispatch and dispatch part of SpeedNet, D P M S, Postman, E M O, SpeedNet, F and A in SAP, treasury and sub account, S G H R. Also other applications like E S S and franking extra are introduce. तो इसके साथ साथ जो हमारी, अ, अदर एप्लीकेशंस हैं और जै-, जैसे ई एस एस या फिर फ्रैंकिंग वगैरह, इसको भी इंट्रोड्यूस किया गया था। उसके बाद है rural information and communication technology, rural hardware R I C T R H, provide multifunctional hand held devices in rural post offices, specially in branch offices. तो इसका क्या काम था, ये हमें हैंड हेल्ड डिवाइसेस जो हैं वो प्रोवाइड करवाती हैं जो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में पोस्ट ऑफिसेज होते हैं, स्पेशली जो हमारे ब्रांच पोस्ट ऑफिसेज हैं। इसका वेंडर कौन है? R I C H O. Further R I C, R I C H O company tied up with Vision, Vision Tech and supplied P O S G eleven machines to branch offices, also known as M C D main computing devices. तो इसमें हमारे पास क्या है, जो हमारी आर आई सी एच ओ है, इसने उसके बाद अप-, इसको जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट मिला उसके बाद इसने एक और कंपनी से टाई अप किया विजन टेक, और फिर उसके बाद जो हमारी मशीन्स है जी इलेवन मशीन्स है ब्रांच ऑफिसेज को सप्लाई की गई, जिन्हें एम सी डी भी कहते हैं, मेन कंप्यूटिंग डिवाइसेस भी कहते हैं। Rural information and communication technology system integrator R I C T जो एस आई है, provide software solutions for all postal facilities and financial services in rural areas including MNREGS and E M O. तो इसमें क्या था, ये जो हमारा सॉफ्टवेयर था इसमें सॉफ्टवेयर सोल्यूशन क्या प्रोवाइड करवाता था, जितनी भी हमारी पोस्टल फैसिलिटीज़ हैं या हमारी जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं जो हमारे रूरल एरियाज ग्रामीण क्षेत्रों में इंक्लूडिंग मनरेगा और जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर हैं उनके, इनके लिए सॉफ्टवेयर सोल्यूशन प्रोवाइड करवाता है। और वेंडर कौन है इसका, Infosys.
Presently with TCS software integrated with CSI branch post office are working with apps called demo booking and Del apps. तो इसमें क्या है हमारे पास, ये जो सॉफ्टवेयर है इसके टी सी एस के साथ जो हमारे ब्रांच पोस्ट ऑफिस में जो आर आई सी टी डिवाइसेस होती हैं उसमें एक एप्लीकेशन होती है, कौन कौन सी, डेमो बुकिंग और डेल ऐप्स, तो उसमें ये काम कर रहा है। नेक्स्ट है हमारा mail office hardware M O H, provide hardware to mail office. तो जो हमारे मेल ऑफिस है उनको ये हार्डवेयर प्रोवाइड करवा, करवाता है। R F P includes providing postman and hand held devices. इसके साथ साथ ये क्या प्रोवाइड करवाता है, पोस्टमैन के पास जो हैंड हेल्ड डिवाइसेस होती हैं जिसमें वो डिलीवरी वगैरह का काम करते हैं वो devices. And automated sorting machines to large mail offices. और इसके साथ साथ जो हमारे बड़े मेल ऑफिसेज में जो सॉर्टिंग मशीन्स होती हैं उसमें भी ये, अ, ऑटोमेटेड जो हमारे सॉफ्टवेयर है उनको प्रोवाइड करवाता है, जो हार्डवेयर है वो प्रोवाइड करवाता है। उसके बाद आता है हमारा change management. Manage training, reskilling and capacity building among employee to facilitate process change, uh, changes vendor T C S. तो इसमें क्या है, हमारा जो चेंज मैनेजमेंट है ये हमें ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाता है, उसके बाद रीस्किलिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग करता है, जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज़ करता है जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं डिपार्टमेंट के, ताकि जो हमारा, अ, जब भी कोई चेंज प्रोसेस होता है तब उसमें कोई भी ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है तो ये प्रोवाइड करवाता है। और इसका वेंडर कौन है, T C S. Divisional head is nominated as change leader. और जो चेंज लीडर है उसे, अ, चेंज लीडर है जो हमारा डिविजनल हेड होता है उसको डिपार्टमेंट ने नॉमिनेट किया है चेंज लीडर की तरह। Change, uh, change agents are, uh, conducting workshop and transmitting the information relating to development up to end users. अब जो हमारे चेंज एजेंट्स होते हैं वो, अ, जो वर्कशॉप्स होते हैं उनको कंडक्ट करते हैं और जो हमारी इन्फॉर्मेशन होती है कोई भी चेंज की उसको जो एंड यूज़र्स होते हैं उन तक पहुंचाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा कुछ इंपॉर्टेंट था जो हमने, अ, जो आईटी मॉडर्नाइजेशन के बारे में पढ़ा। अब इसके बाद जो हमारे मैंने, अ, दो हज़-, अ, कुछ 200 क्वेश्चंस की एक पीडीएफ बनाई हुई है, वो मैं आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करवा दूंगा। आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, वहाँ पे आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। अ, वो सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है उसमें, तो वो कर लेंगे आप तो आपका ये वाला टॉपिक सारे का सारा ही कवर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।